दोस्तों, दोस्तनियों, सहेलों, सहेलियों, मासातों, मारोटो, भाई और बहनों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं कि आप सब लोग ठीक ठाक होंगे, मजे में होंगे, खैर खैरियत से होंगे और तो और जहां भी होंगे एंजॉय करे होंगे अपनी लाइफ को। अस्सलाम वालेकुम
वालेकुम अस्सलाम।
प्यारों, मेरा नाम है कफ अली और आप देख रहे हैं TALEEM KA GHAR। दोस्तों, तुम सब लोगों में से 90% लोग तो पढ़ाई को नापसंद ही करते होंगे, बस कुछ 10% लोग ही होंगे जो कि दिल से अपने लगन से पढ़ाई करते होंगे। अबे सालों, अपनी उंगलियों को जरा काबू में रखो, ये ना लिख देना कमेंट बॉक्स में कि यार तू डीमोटिवेट कर रहा है फलाना ढिमकाना। अरे यार, जस्ट मैं एक फैक्ट बता रहा हूं।
अबे साले।
और वैसे आपस की बात, मैं भी उन 90% लोगों में ही आता हूं। लेकिन दोस्तों, आज मैं किताबों के बारे में बात नहीं करूंगा क्योंकि आज की वीडियो होने वाली है वर्ल्ड के टॉप 9 बेस्ट libraries के बारे में। तो चलिए शुरू करते हैं अपना काउंटडाउन। नौवें नंबर पे आती है जॉर्ज पीबॉडी लाइब्रेरी। दोस्तों, ये लाइब्रेरी यूनाइटेड स्टेट्स के मैरीलैंड स्टेट के बाल्टीमोर सिटी में पाई जाती है। दोस्तों, ये लाइब्रेरी जॉर्ज पीबॉडी ने 1857 में बाल्टीमोर सिटी के सिटीजन्स के लिए बनाई थी। वैसे इस किताब घर में 3 लाख प्रोडक्ट्स पाए जाते हैं और ये products architecture, geography, exploration, American और ब्रिटिश हिस्ट्री और आर्ट्स के बारे में हैं। और तो और ये बुक्स एटीन्थ से लेके ट्वेंटी सेंचुरी तक के हैं। आठवें नंबर पे आती है newyork लाइब्रेरी। दोस्तों, वैसे तो ये लाइब्रेरी वर्ल्ड की चौथी बड़ी लाइब्रेरी है, लेकिन फिर भी बेस्ट लाइब्रेरी की काउंटडाउन लिस्ट में आठवें नंबर पे आती है क्योंकि जो होता है वो दिखता नहीं। वैसे दोस्तों, इस लाइब्रेरी में 53 मिलियन आइटम्स पाए जाते हैं और इस लाइब्रेरी का बुक शेल्फ ही सिर्फ 125 माइल्स तवील है। दोस्तों, इस लाइब्रेरी में 6 बहुत बड़े स्कल्पचर्स पाए जाते हैं जो कि अमेरिकन स्कल्पचरर पाउल वेलन बार्लेट ने बनाए थे। और दोस्तों, इस लाइब्रेरी में एक बहुत ही यूनिक लॉबी है जिसको एस्ट्रो हॉल कहा जाता है और ये अपने ब्यूटीफुल सीलिंग और डेकोरेटिव लाइट्स की वजह से ही जाना जाता है। सातवें नंबर पे आती है स्टॉकहोम पब्लिक लाइब्रेरी। दोस्तों, ये लाइब्रेरी स्वीडन कंट्री के कैपिटल सिटी स्टॉकहोम में पाई जाती है। ये लाइब्रेरी 1928 में बनाई गई थी और ये स्वदेशी आर्किटेक्चरर एरिक गुनर ने बनाई थी और आज ये लाइब्रेरी 44 मिलियन प्रोडक्ट से भरी हुई है जिसमें से 2 मिलियन बुक्स हैं और 2.5 4 मिलियन ऑडियो टेप्स हैं। और हाँ, 100 मुख्तलिफ लैंग्वेजेस में बुक्स पाए जाते हैं इस लाइब्रेरी में। छठे नंबर पे आती है रियल कैबिनेट। दोस्तों ये लाइब्रेरी ब्राजील के रियो दे जेनेरियो सिटी के डाउनटाउन में वाक़ है। इस लाइब्रेरी को royal Portuguese reading room in English भी कहा जाता है। दोस्तों ये लाइब्रेरी दुनिया की दूसरी बड़ी लाइब्रेरी है जिसमें पोर्टुगीज कलेक्शन है। दोस्तों ये लाइब्रेरी 1837 में बनाई गई थी और ये सिक्सटीन्थ, सेवनटीन्थ और एटीन्थ सेंचुरी के बुक्स अपने पास रखती है। पांचवें नंबर पे आती है स्टेट लाइब्रेरी ऑफ विक्टोरिया। दोस्तों ये लाइब्रेरी ऑस्ट्रेलिया के विक्टोरिया स्टेट में वाक़ है और ये लाइब्रेरी मोस्टली अपने विक्टोरिया स्टेट के हिस्ट्री के रिलीजन, कल्चर और एक्सप्लोरेशंस के बारे में बताता है। दोस्तों जॉन बैट्समैन और ब्रश रेंजर जो कि इस लाइब्रेरी में ज्यादा से ज्यादा बुक्स लाए जिनमें आर्ट्स, न्यूज़पेपर्स, मैप्स और बहुत सारी चीजें थी। चौथे नंबर पे आती है लाइब्रेरी ऑफ कांग्रेस। दोस्तों ये लाइब्रेरी वर्ल्ड की सबसे बड़ी लाइब्रेरी है जो कि यूनाइटेड स्टेट्स की कैपिटल सिटी वाशिंगटन डीसी में पाई जाती है। इस लाइब्रेरी की बुक शेल्फ ही 838 माइल्स लंबी है और इस लाइब्रेरी में 158 मिलियन आइटम्स पाए जाते हैं जिनमें से 33 मिलियन सिर्फ बुक्स हैं और बाकी दूसरा स्टफ वगैरह। ये लाइब्रेरी हर साल यार अपनी लाइब्रेरी में 2 मिलियन प्रोडक्ट्स ऐड करती जाती है। वैसे ये लाइब्रेरी 1814 में ब्रिटिश ट्रूप से डिस्ट्रॉय की गई थी जिसमें यार बहुत सारे बुक्स हमारे डिस्ट्रॉय हो गए थे और ये लाइब्रेरियन कहते हैं कि जितना उस टाइम के दौर में बुक्स की डिस्ट्रक्शन हुई थी तो वो शायद हम आगे चल के 10,000 सालों में भी ना रिकवर कर पाए। तीसरे नंबर पे आती है ट्रिनिटी कॉलेज लाइब्रेरी। दोस्तों ये लाइब्रेरी आयरलैंड के डबलिन सिटी के ट्रिनिटी कॉलेज की लाइब्रेरी है। ये लाइब्रेरी 6 मिलियन प्रोडक्ट से भरी हुई है और इस लाइब्रेरी में दुनिया के बहुत पुराने बुक्स रखे हुए हैं जिसकी वजह से मैंने इसको तीसरे नंबर पे रखा है। दूसरे नंबर पे आती है एडमोंड एबेल लाइब्रेरी। दोस्तों ये लाइब्रेरी वर्ल्ड की सबसे बड़ी मोनोस्टिक लाइब्रेरी है और ये लाइब्रेरी ऑस्ट्रिया कंट्री में पाई जाती है। दोस्तों इस लाइब्रेरी में 8 सेंचुरी के बुक्स और मैन्युपुलेट्स पाए जाते हैं। और दोस्तों सबसे पहले नंबर पे आती है बाइब्लो दी क्यू नेशनल ऑफ फ्रांस। दोस्तों ये लाइब्रेरी यूरोप की तीसरी बड़ी लाइब्रेरी है जो कि फ्रांस कंट्री में पाई जाती है। ये लाइब्रेरी 1461 में बनाई गई थी और 1995 में इस लाइब्रेरी को दोबारा और नए सिरे से तामीर किया गया था। दोस्तों इस लाइब्रेरी में 40 मिलियन आइटम्स पाए जाते हैं जिनमें से 14 मिलियन बुक्स ही हैं। तो दोस्तों आप सबको कैसी लगी ये वीडियो जवाब कमेंट में मुझे जरूर बताइएगा और अगर यार ये वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगी तो लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा हमारे चैनल TALEEM KA GHAR को।
और दोस्तों इसी के साथ अपने भाई को दीजिए इजाजत। अल्लाह हाफिज।